हलो मेरे एक्जाम वाडियर्स आई होब आपकी तैयारी बहुत अठी चल रही है ना आज इसी चैप्टर में हम फुल एनरजी के साथ किस पर आ गए है विद्ध्यूत एनरजी ठीक है देखो जैसे अभिप्षा क्या है अभिप्षा का मतलब आप क्या जानते है भई प्रबल इच्छा किसी चीज को करने की है ना आप लोग के प्रेड़ना किसी और वर से आता है तो वह कुछ टाइम के लिया होता है लेकिन जब खुच से आती न अंदर से इच्छा तो हम बहुत जादा आगे जाते है ना तो यह बस अब अपने अंदर से आद जाकृत करनी की समय आ कर ले थे हैं का करना है बस एक चैप्टर रसायन पढ़ लो विज्ञान पढ़ जी विज्ञान भूते की है ना ज्यादा नहीं जतना सुन लूना उतके ही काफी है एक दम बढ़िया पढ़ना है का कोई टेंशन नहीं घर में बिजली गुल होते ना वैसे दिमाग के गुल कभ चैप्र बिजली जाते जिसे बीजली जाते लिए चैप्र दिमाग शठी कभी अपनों इसे अज़िए अच्छा वह ऐसा के अरी मायिस का्भी से महू एक दिन करो तो खुट से आते ना डेकिन गुए अन्धर से अंदर से आहीं आई नगिट्टर नहीं अदर से अमोला यह क बात करना है तो अपन तरीकल पढ़के निंकल गेरी से अभी तुम अला पढ़ना है तो अपन पढ़ना कैसे है भी या कैसे मुलककल का बनना है मुलककाय करना है मुदाई दबर चीजला याद करके दिमाग में रखो रखो और पढ़ाई करो एक दम ज्यादा पढ़ू हुए मैज और न हमने पूरास एक सब्सक्किए पढ़ा बदो की निक प्रवाखर अउश्लिटं पर गड़तीए मतलब के लिए मतलबelfаютe was yet i a तो आप चेप्टर हो जए है ठीक है चलो आपना चेप्टर में आज है थे थैन भाई हमने के राइख नहीं है न कि अच्छे में परिपन को शुमिकित करेंगे ठीक है चलो आज आते हैं वह अध्याच से विध्यु धायां व्यारई परिपत इस वाले वीडियो में पूरी चै बहुत चोटा शेप्टर है बस एक के गोली लेना एक के गोली पूरा सब पेट साफ पेट गोली का हरे बता थो चलो ये गोली हरे आवेश का का आवेश ले समझ लो ठीक जैसे हम अंजातन न कहीं जे दिन निकल गे उज दिन का कुछ न कुछ काम कर के आबो उज इसने का आवेश का हरे baılwa कोई बैक्ती के गुण हरे मतलब जैसे हमनका का पतलाहं और शेंट होते आवेश होते या तो तेजित होई या कम होई तो वैसने हर वस्त। मुझे नहीं संसार में, जितना वस्तु होता है, तेमें कोई ना कोई आविश होई, उजी आविश लगा कीतना भाया, वस्तु के गुण, ठीक है, तो जो आविश है, वो कतना प्रकार के होते, धन-ाविश और रिन-ाविश, क्या होता है भया आविश? पॉजिटिव पॉजिटिव निगेटिव निगेटिव पास आते हैं यही क्या है आवेश का गुण होता है और आवेश क्यों पढ़ रहे हैं भई क्योंकि विद्यूत क्या है आवेशों की प्रवाह की दर को क्या कहते हैं विद्यूत कहते हैं तो आवेश क्या है भई क्यू है ना इसका यूनिट क्या है कुलाम पहले याद कर लो आवेश क्या है व्यू और इसका यूनिट क्या है हमा बाश्तेंट में जाना स्कूल जात रहें है ना कई दिन मन नहीं कहते से लेकिन कई से भी करना ममी पापा हो कुछ भी बच्पन से भगा था जा ओ रहे पढ़ो रहे कतका कखेलू तो वही घर से स्कूल जातो लाज़रूम में गयना बस वही चरह यह तुहर क्लास दस्वी ठीक यह तुहर घर तो जिन घर से निकल के तुम आना इहां आये में जिन कार्य करें ठीक वो हो थे वीवो घर से निकलते ही कुछ दिर चलते ही क्या आता है स्कूल आता है तो घर से निकल के जो स्कूल आने में जो कार्य करते हो वही होता है वीवो उसी प्रकर क्या होगा ये एक आवेश है, आवेश को यहां तक लाने में किया गया कारिया, क्या कहलाता है, वीभो कहलाता है, सिंपल सी बात है, किसी आवेश को किसी छेत्र से उसके विद्धु छेत्र में लाने के लिए किया गया कारिया, क्या कहलाता है, विद्धु विभो, क्या बोला, आवेश को किसी अनन्त से छेत्र में लाने के लिए किया गया कारिया, विभो, सिंपल सी बात है, आपको स्कूल घर से स्कूल लाने में किया गया कारिया, विभो, सिंपल सी बात है, तो किसी बिंदू एक वोल्ट विभो कार्थ है, एक कुलाम धनाविश को अनन्त से उस बिंदू तक लाने मे किया गया कार्य, ठीक, अब विद्यूत्विभववांतर, ठीक है, आप class 10th में हो, class 11th में जाओगे, पढ़ाई करोगे, ठीक, पढ़ाई करोगे तभी जाओगे, तो वहीं क्या होता है विद्डियूद विभानतर, जैसे देखो, पाणी है, पाणी यहाँ पे इतना भरा है, और इसमें यहाँ भरा है, पाइप्स जोड़ दोगे, तो पाणी दोनों में बहेगा, जब तक क्या होगा दोनों में, बराबर लेजल पे नहाँ जाए, ठीक यह ह होगा सेम क्या होता आवेश के साथ आवेश इसके पस कम है तो आवेश का comment से बहना शरूहाती है आवेश बह adelante को आप यहां salam पानी बराबर होने के लिए बहती है, बराबर हो गया, रस्ट में आजाते हैं, तो उसी प्रकार, आवेश क्या है, एक उच विभांतर से निम्न विभांतर जाते हैं, और आवेश का क्या हुआ, जा रहा है, मतलब चल रहा है, मतलब क्या हुआ, चलना शुरू कर दिया, आवे ठीक तो विद्योत विभांतर क्या को होता है किया गया कारे बटे आवेश ठीक है मतलब वी ये क्या है विभांतर किया गया कारे बटे आवेश जितना आप कार करोगे और कितने कितने आवेश को लेके जाओगे एक आवेश को ले जाने में किया गया कारे बटे आवेश ये आ आपको सुत्र याद करना हो इसका क्या होता है ऐसा ही मातरक वोल्ट कुलाम चार्ज का कित्ता होता है कुलाम यह याद करते चलो ठीक है अब आ जाते हैं हम लोग किसमें विद्विभांद का ऐसा ही मातरक वोल्ट है इसको विभांदा किम आप किससे करते हैं वोल्ट मीटर से उजित किया जाता है ठीक है एक वोल्ट बराबर कोई पूछे तो क्या होता है भाई वोल्ट पहले बताओ विभो बराबर क्या होता है क्या होता है विभो बराबर कारे बटे आवेश तो विभो का मात्रक क्या हो गया भाई वोल्ट कारे का क्या होता है जूल, आवेश का क्या होता है कुलाम, मतलब वोल्ट is equal to जूल पर कुलाम ठीक यही क्या होता है एक वोल्ट होता है, ठीक आगे चले, चलो अब आगे भी विद्यूत, विद्यूत मतलब क्या भई आवेशों की प्रवागी दर को क्या कहते हैं, हम विद्यूत कहते हैं क्या बोला है आवेशों की प्रवागी आप कौन सा आवेश भईता है भाई, इलेक्ट्रॉन है जो मस्ती में इधर उधर घुमता है यह बदमाश बच्चा है यह जगह नहीं बढ़ता, यह यहाँ से वहाँ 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 से वहाँ से वहाँ तो आवेश की प्रवा मतलब कौन से आवेश गुम रहा है इलेक्टोण वह यहां से यहां से यहां इसको एक क्छाली सीट दिख जाए यह सबसे अध्माज बच्चा क्लास का किसी इका खाली जगा दिखा तूरं जाकर वहाँ तो वही क्या हुई भई आवेश की प्रवाः की इदर को क्या कहते हैं हम धारा कहते हैं ठीक है अब विद्यूद्धारा की दिशा बोल जाए तो अगर किसी परईपत में elektron इधर बह रहा है मतब इलेक्ट्रॉन की दिशा इधर है तो विद्युद्धारा की दिशा अपोजिट होगी, ठीक, तो विद्युद्धारा की दिशा किसके अपोजिट होती है, इलेक्ट्रोनों के विपरित होती है, या कहे जाये तो धनात्मकाविश की दिशा में होती है, अगर आता है MCQ, विद्युद्धाविश की दिशा, इले बटे T, क्या होगा, I क्या होती है, विद्युद्धारा, कमान Q बटे T होगा, ये याद कर लो भई, Q बटे T, अब बताओ I is equal to क्या कहा हमने, Q बटे T Q क्या है का कुलाम second, ठीक है तो I का क्या हो जाता है, MpR, विद्युद्धारा का I am I, इतर क्या होता है, MpR होता है, ठीक, किसी विद्युद्धारा के मापम किसे जादा किया जाता है Emitr के द्वारा किया जाता है, चलो आगे बढ़ो, विद्युद्ध्ध्षेतर आपको क्लास का छेतर, आप आपके क्लास में जब तक रहोगे, तब तक टीचर पढ़ाएगा, अभी बैठे हो, लेकिन जब तक क्लासरूम में रहते हो, कुछ भी आभी तो उट यह होगे मबाईल छोड़के, ज्यादा हो रहा है नहीं पढ़ूँगा, क्लास में लोगे तुटके जा सकते हो, क्या, नहीं, टीचर पढ़ाएगा, टीचर प्रेशर तो उसी प्रकार जब तक कोई विद्धुद्चेतर में रहेगा, कोई भी आवेश, कोई न कोई बल महसूस करता रहेगा, तो वही क्या होता है, विद्धुद्चेतर की त्रिवता, ठीक, आवेश का बाद छेतर जहां कोई अन्य आवेश रखे जाने पर आकर्शन या प्र होगा या रिप्यल होगा, आकर्शित होगा या प्रतिकर्शत, तो इसी को क्या कहते हैं, विद्धुद्चेतर, ठीक है, किसी विद्धुद्चेतर की त्रिवता को रखने पर जितने बल का अनुभो करता है, उसे विद्धुद्चेतर की त्रिवता कहते हैं, भाई ये क्या हो गई हमारा f upon q ठीक चलो आगे बढ़ते हैं ओम का नियाम अब भाई साहब ने क्या देखा कोई सरकिट है ठीक कोई भी सरकिट है इसमें वी भी है आई भी है तो इन्होंने क्या वोल्ट क्या है वीभौ मतलब आवेश को एक जगा से दूसरे जगा लेके जाना वीभौ कि जो विद्यूत विभौ है वो किसके बड़ा समानुपाती होती है करेंट के ठीक किसी बंद परिपत में सायोजित चालक जिसकी भौतिक परिस्तिती ना बदले मतले आप तार के लंबाई मत बढ़ाओ तार के ताप को मत बढ़ाओ तार में कोई छेट खानी मत करो तो लं इनके बीज क्या है विभौ है ये धारा बहरी है आई ठेक तो क्या होगा ये दोनों क्या होते हैं समानुपाती होते हैं अब इसको क्या समानुपात को हटा दो तो वी इस एक्वल टू आर आई या आर इस एक्वल टू वी अपॉन आई इसी कोई क्या कहते है हमनों नियत आ विभा और धारा का क्या है अनुपात होता है ठीक है तो ओम का नियम क्या है जब किसी भी चालक परिपत्थ में उसकी परिसितिया ना बदले जैसे ताप, लंबाई, कुई भी चीज़, उसके सीरों में उत्पन विभा उसमें बहने वड़ी धारा के समानुपाती होती है तो जितना वश्बहेगा उतने ही धारा होगी तो वही क्या हुआ धार एक समानुपाती होती है ठीक है तो यही क्या हुआ वी अनुपात आई और वी अनुपात आई है तो आ अपने अनुपात को उटाया तो क्या लगा दिया आर ठीक अब हमने क्या वही प्रतिरोध निकाला क्या निकाला आर है ना तो इसी के परिभाशा देख लो प्रतिरोध किसी चालक का वह गुण है जो धारा धारा प्रवा के मार्ग में रुकावर डालता है अथ्वा यदि बंद परिपत के संयोजित चालक में विद्यू धारा प्रवा तो इस आई को क्या करती है रोकने का काम करती है तो इसके लिए क्या क्या करती है प्रतिरोध करती है तो इसके लिए प्रतिरोध का गुण होता है कि जो धारा मारगे में रुकावर डालता है या इसको क्या कहते है र is equal to V upon I ठेक यही क्या है हमारा प्रतिरोध है और इसका क्या यूनिट क्या होता है भाई ओम यूकि ओम भाई सामने दिया था इसलिए हमने इसका यूनिट क्या डाल दिया ओम डाला ठीक चलो आगे आजाओ चालक के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक जैसे कोई भी चालक है तो उसमें क्या उसकी रोखने के एक शमता होगी तो वो रोखने की शमता किस किस पर डिपेंड करती है ठीक है किस पर डिपेंड करती है चालक की प्र कि temperature जैसे temperature बहाते जाओ कि क्या होता है उसका temperature बढ़ता है, ठीच, तो क्या बोला भई हमने, R किसके directly proportional होती है, L के, और indirectly proportional होती है, A के, क्या बोला, जो resistance है, वो length के direct proportional होती है, कि जित्ती लंबी तार होके, उसका प्रतिरोध होगा, और उसके area के, मतलब उसके जो 6 तरफल है, उसका वित्ती लंबाती होती है, मतलब मोटे तार का प्रतिरोध कम होगा, पतले तार का प्रतिरोध जादा होगा, ठीक, तो इसे को ले रो, R, समानुपात को अटाया, तो क्या आया, नियतांक आया, तो नियतांक बराबर क्या हो जाता है, R into A upon L, इसे ही क्या कहते हैं हम ल एरिया का मीटर स्क्वेर, L का M, तो यह यह कटा, तो क्या हुआ, ओम मीटर, तो जो प्रतिरोध हकता है, उसकी यूनिट क्या होती है, ओम मीटर, ठीक, चलो, आगे बढ़ो, विशिस प्रतिरोध या प्रतिरोध हकता, यह क्या है, हमने रो के बारे में पढ़ा, ठीक, किसी अगर पूछा जाए चालक का प्रतिरोध की प्रतिरोध का प्रतिरोध का सयोंजन देखो चालक को क्या है जो धारा बहरी उसको रोखना होता है तो जो घरों में है किसी में भी हम क्या करते हैं, प्रतिरोध को या तो श्रेनी कम में लगाते हैं, या समना अंतरकर्म में, ताकि उसके जो अधिक धारा है, उसको रोका जा सके, ठीक है, तो भईया देख लो, विद्यूद धारा के प्रवा के लिए एक पूर्ण परिपत की आवशक्ता होती है, जिसमें बह मैं करते हैं, तो श्रेनी कम में दूसरा समा अंतरकर्म में, थीक है, जैसे यह chasing होता है, अशलर क्या करते हैं, तो इसलिए क्या है? टारा हम neighbourhood,接NEY मारि आपने के लिए होता है, विद्यू त्विभॉन आपने के लिए ठीक है, यह एक्या होता है, यह हमारा battery होता है, यह हमार क्या है चालक होता है ठीक है तो इस तरह के से हम जोडते हैं तो उसी क्या है जो resistance है उसको क्या करते हैं हम लोग क्रम में लगाते हैं तो कैसे कैसे क्रम होता है भई पहला है श्रेणी का मतलब प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में सोजित करने के लिए पहले प्रतिरोध का दूसरा सिरा दूसरे प्रतिरोध का दूसरा सिरा मतलब ये एक प्रतिरोध हो गया इसका दूसरा सिरा दूसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से दूसरे प्रतिरोध का दूसरा सिरा तिससरे प्रतिरोद के दूसरे सीरे से, इस तरह से क्या होते हैं, इन लोग connected होते हैं, ठीक, अब इसका R1, R2, R3, तो जो सैयोजी resistance होता है, R equivalent, वो क्या होता है, इनके सभी के plus करने के बराबर होता है, ठीक, आपको निकालने आता है, प्रतिरोद निकालो, सैयोजी क्रम में है, तो कैसे स्रेणी क्रम में है, या तो समयांतर क्रम में, तो आपको यह ही यह formula लगाना होगा, ठीक है, यह प्रशन ऐसा भी आता है, इसको पूरा solve करके बताना होता है, ठीक है, तो इसको solve करके, जब ह इसको क्या है हम लोग साहीं हो जी करंते हैं यह आर यह आरटी एसी होगा तो इसमें क्या होता है आर एकविड्बरन क्या होता है जैसे हमारे घर में फीटर होता है हम लूग पानी गरम करने के लिए हीटर लगाते हैं हैं दिए होग तोprehर्म करते हो तो घर लिए तो किया हिऊ परण रहे हैं दो पानी गर्म करने करते हैं तो क्या हो एलेक्रसिटी दे रहे हो लेकिन वो गर्म हो रहा है तो वही क्या है जो हम लोग विद्युद उर्जा है उसको किसमें चेंज कर रहे हैं उसमी उर्जा में तो इसी को क्या करते हैं हम लोग क्या करते हैं विद्युद उर्जा का तापी प वो उसमें बहने वाली धारा के वर्ग के समानुपाती उसमें बहने वाली धारा प्रतिरोद के समानुपाती और उसमें बहने वाली जितने समयर तक बहरी है उसके समानुपाती होती है तो इसको तीनों को एक साथ लिग दो तो क्या होता है भाई I square R T ठीक यही होता है धारा क विद्यूत धारा का तापी प्रभाव ठीक आगे आजो विद्यूत शक्ति अब भाई आप विद्यूत दे रहे हो तो उसको कुछ पावर कंजुम होगा और क्या उर्जा एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में बदलती है ठीक वही है तो वही क्या हुआ भी आपने विद्यूत दे रहे हैं विद्यूत उर्जा जा रही है लेकिन वो किसी अन्य उर्जा में परिवर्तित हो रही है है यह जानते है तो विद्यूत शक्ति क्या है बहादर जिस पर विद्यूत उर्जा किसी अन्य प्रकार की उर्जा में रुपांतरित होती है विद्यूत शक्ति क्या बो पुननफर्ण जितनी होती है वी इंटू आई आपको यह फॉर्मूला याद कर लेना है किसी परविद्यूत परविपरत में उर्जा हानी की दर को भी विद्यूत शक्ति को पीसे दर्शाते हैं ठीक विद्यूत हानी मतलब भई हानी का मतलब हो गए जैसे मेरी क्या मैं खाना पड़ेगा, तो भही क्या हुआ? विद्यू शक्ति ठीक तो विद्यू शक्ति का फॉर्मूला क्या है भई? पी इंटू आई और वी क्या होता है भई? वोल्ट यह होता है एंपियर ठीक अगर घरों में व्य होने वाले विद्धर उड़त के मापको देखे ठीके तो क्या होता है आप होता है आप ना पता है तो हमको मापना पते बिजडी बिल कैसे आता है ठीक तो कैसे आता है भई वे विद्यूत उडजा कितनी उडजा वे हुई ठीक यूनिट में तो विद्यूत उपकरनों की संख्या कितने लाइट है बल्ब है उसमें कितना वाट है ठीक कितने दीनों तक चला किते घंटों तक चला divided by thousand ठेक तो इसी का क्या होता है unit kilowatt आर ठेक आगे आजब घरेलू विद्धूत पर पत अब हम लोग घर में विद्धूत लगाते हैं तो क्या के जिस साउधानी रखने चाहिए भई घर में छोड़ दिये बच्चे हैं बड़े हैं बुढ़े हैं अज़ाना से साउधानी रखने चाहिए ये बाते आखको क्या हो सकता है कोशन आ जाए तो क्या क्या रखनी चाहिए भई स्विच रथा प्लग को कसा हुआ जोड़ना चाहिए उचित विद्यूत रोधी परत के तार प्रयोग करना चाहिए खराब अथव छतिक रस तार को तुरन बदल देना चाहिए आग लगने या दुरखटना होने पर परिपरत को स्विच तुरन बंद करना चाहिए प्रतिक परिपरत में ऊचित प्रदार्थ वावशक शंता वाले फ्यूस तार का उपयोग करना चाहिए सभी विद्यूत अप्करणों के लिए भूत अवश्या लगाना चाहिए बिशली के सुचों वाउप करनों का प्रयोग गीले हातों से नहीं करना चाहिए, तो अगर आपको ये कोशन आता होगा, common sense वाई चीजे है और रोज करते हो, ये साथानी हमको सच में रखनी भी चाहिए, तो ये सब चीजों को क्या है, आपको आंसर लिखना होगा, ठीक है, तो चलो बच्चों, ये क्या था हमने, पुरा विद्यूत का मैंने ओवर्यू दिया, ये चीजे समझ लो, एक बार पढ़ लो अच्छे से, तो क्या है इसके जितने कोशन से वो समझ जाए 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 जाए, ठीक है, तो अगले चेप्टर में क्या है, हम इसे जो भी क्रश झाल